नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में मैं आपके साथ 6th क्लास की Science डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो कि फोर्थ चैप्टर है, सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स। सबसे पहले हम जानेंगे सॉर्टिंग क्या होती है, उसके बाद जानेंगे मटेरियल क्या होता है और मटेरियल की क्या-क्या खासियत होती है, फिर उसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले सॉर्टिंग के बारे में आपको बताता हूँ। सॉर्टिंग क्या होती है कि छांटना या अलग करना। जैसे आपने किराने के स्टोर पे देखा होगा, वो क्या करता है कि जो फूड आइटम रहती है अलग रखता है, जैसे दाल अलग रखता है, जो साबुन या सोप रहता है उसको अलग रखता है, शैम्पू अलग रखता है, जो बिस्किट का रहता है ये सब और चॉकलेट ये सब अलग रहता है। सब उसका अलग अलग उसने सॉर्ट किया होता है। जब कस्टमर आता है तो जैसे कस्टमर ने बिस्किट मांगा तो वो बिस्किट वाली बिस्किट वाले गराज से बिस्किट ला कर दे देता है। इससे उसको फ़ायदा क्या रहता है, उसका टाइम बच जाता है। तो इसी को हम लोग सॉर्टिंग कहते हैं। और उदाहरण आपने घर में भी देखा होगा कि जैसे हम लोग जो है किचन के इक्विपमेंट हैं, जैसे भगोना और कुकर, ये सब कहाँ रखते हैं, किचन, किचन में रखते हैं, ना कि ड्राइंग रूम में। और जैसे ब्लैक बोर्ड है जो वो ब्लैक क्लासरूम में रखा जाएगा, ना कि वो फील्ड में रखा जाएगा जहाँ पर आप खेलते हैं। ये सब सारे उदाहरण हैं हमारे सॉर्टिंग के। इसी तरह लाइब्रेरी में भी सॉर्टिंग की जाती है कि जैसे इंग्लिश की बुक्स अलग रखी जाती हैं, मैथ की अलग, और जो अदर सब्जेक्ट हैं उनकी बुक सबकी अलग-अलग रहती हैं। इनको अल्फ़ाबेटिकली अरेंज भी किया जाता है। ये, ये आपका हो गया सॉर्टिंग, यानी कि चीज़ों को अलग-अलग करना। अब हम डिस्कस करेंगे मटीरियल क्या होता है। ये हमारे इस पैराग्राफ, इस पूरे पेज में फर्स्ट में दिया गया था कि आपने कई सारे जो है ऑब्जेक्ट देखे हैं अपने नज़दीक, जैसे इसमें फिगर में दिया गया, ये सब आपने देखा हुआ है खिलौना। अब हम डिस्कस करते हैं मटेरियल। सॉर्टिंग का आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देखते हैं कि मटेरियल क्या होता है। अब जैसे यहाँ पे दिखा रहा है मटीरियल, फो-, 4.1 टेबल में देखिए, पहले तो आप जान लीजिए मटीरियल क्या होता है। मटीरियल से ही मिलकर हमारा ऑब्जेक्ट बनता है। मैं रिपीट करता हूँ, मटीरियल से ही मिलकर हमारा जो है ऑब्जेक्ट बनता है, यानी कि पदार्थ से मिलकर हमारा एक कोई वस्तु बनती है। एक पदार्थ भी हो सकता है, अलग-अलग पदार्थों से भी मिलकर वस्तु बन सकती है। अब जैसे 4.1 टेबल में दिया गया है कि प्लेट जो है वो किस किस से, कौन-कौन से मटेरियल से बन सकती है। जैसे स्टील से भी बन जाती है प्लेट, जो हमारे घर में यूज़ होती है थाली, और ग्लास से भी बन, बनी रहती, कांच की भी रहती है, और प्लास्टिक की भी रहती है, और भी कई मटेरियल से रहती है। वैसे उसी तरह दूसरा उदाहरण दिया गया है पेन।
पेन जो है प्लास्टिक का भी रहता है और मेटल का भी बन जाता है। तो आशा करता हूँ आपको ये मटीरियल और ऑब्जेक्ट में फ़र्क समझ में आ गया होगा। अब फोर पॉइंट टू में जो है टेबल, वो पहले मटीरियल दिया गया है, मटीरियल से कौन कौन सा ऑब्जेक्ट बन सकता है उसके बारे में बताया गया है। जैसे वुड है, वुड से चेयर बन जाएगी, टेबल और बुल कार्ट और व्हील ये सब वुड से बन जाता है। और पेपर से क्या बन जाता है, बुक्स बन जा, बुन, बनती है और नोटबुक बन जाती है न्यूज़ पेपर। तो आप इसको टेबल को अच्छी तरह से फिल कर लीजिएगा। अब आगे हम लोग डिस्कस करेंगे कि मटीरियल की खासियत क्या होती है। जैसे मटीरियल में क्या क्या खासियत रहती है कि वो कई बार कोई मटीरियल हल्का रहता है, जैसे लकड़ी हल्की रहती है और किसी की मजबूती ज़्यादा रहती है, तो इन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे। उदाहरण के लिए जैसे हमको बिल्डिंग बनाने के लिए और ब्रिज बनाने के लिए कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करेंगे हम लोग जो मजबूत हो, मजबूत जैसे कि लोहा उसमें पड़ता है तो वो इस तरह का मटेरियल इस्तेमाल करेंगे। और जो है ज्वेलरी या गहना बनाने के लिए हम लोग चमकीला या लस्टर जिसमें चमक रहे वो इस्तेमाल करेंगे। जैसे सोना चांदी हमारा चमकीला रहता है, इस तरह गहने के लिए सोना चांदी का इस्तेमाल करते हैं। और और भी मटेरियल की खासियत रहती है, जैसे हम लोग गर्मी में जो है वो सूती कपड़े या कॉटन के कपड़े पहनते हैं, ताकि वो वो भी एक मटेरियल है, ताकि जो कॉटन है हमारा गर्मी में पसीना सोख सके। और जो सर्दी में हम लोग ऊनी कपड़े पहनते हैं ताकि हमारे शरीर को गर्म बनाए रखे। अब मटेरियल की खासियत क्या क्या है ये इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। ये प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल में मैंने आपको बता दिया है। जैसे इन्होंने प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल में क्या है, इन्होंने एक, एक फिगर आपको दिखा रहा है कि इन्होंने जो लिक्विड चीज़ है इसको कहाँ पे पेपर में या कपड़े में ये स्टोर कर रही थी, तो सारा इनका जो है लिक्विड वो बह जा रहा है। तो हम लोग हम लोगों को जो लिक्विड स्टोर करना है वो मेनली यूज़ करना है, वो मेटल का होना चाहिए, प्लास्टिक का होना चाहिए और अदर मटेरियल का होना चाहिए, ना कि हम लिक्विड को स्टोर करने के लिए पेपर और क्लोथ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, यही इसमें बताया गया है। तो अलग-अलग मटेरियल की अलग-अलग जगह ज़रूरत पड़ती है। अब पहला आपको दिया गया है कि अपीयरेंस क्या होता है। यहाँ पे अपीयरेंस, अपीयरेंस मतलब दिखाई पड़ना या कैसा दिखता है मटेरियल। जैसे कुछ मटेरियल, जैसे मैंने उदाहरण के लिए बताया था, सोना चांदी जो है वो चमकीला रहता है, वो हमेशा चमकता ही रहता है। अगर चाहे उसको हम लोग काटेंगे, दो टुकड़ों में करेंगे, तब भी वो चमकता ही रहता है। इसी तरह जो है कॉपर और एल्यूमिनियम है, इसको हम लोग काटेंगे तो ये हमें चमकीला ही जैसे कि था वैसा ही दिखाई देगा। जैसे और जो वुड रहता है और चौक रहता है, ये सब हमें दिखने में कैसा रहता है, चमकीला नहीं रहता, ये भद्दा दिखाई देता है। तो इसमें यही दिखाया गया है कि ये एक पाइप थी, इसको इन्होंने कट किया और ये जैसे पहले चमक रही थी वैसे के वैसे है। तो ये इसको क्या, इसका क्या, कौन सा गुण कहेंगे, लस्चर का गुण कहेंगे। जैसे सोना चांदी भी अगर तोड़ा जाए तब भी वो जो चमकीलापन है उसका चमकता ही रहेगा। यही इसमें बताया गया था। अब आगे हम अगली प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा करते हैं, जो कि है हमारा हार्डनेस। हार्डनेस क्या होती है? हार्डनेस अब होती है कि जैसे हम लोग कुछ चीज़ों को दबा देते हैं तो वो ईज़िली दब जाती हैं। वो वो मटेरियल क्या रहते हैं, वो सॉफ्ट रहते हैं, सॉफ्ट मटेरियल उनको कहते हैं। ऐसी वस्तुएँ जो हमारे प्रेस करने से या दबाने से दबे नहीं, उनको हम लोग हार्ड कहेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा भी हुआ है, material which can compressed और scratched easily are called soft. जो मटेरियल कंप्रेस और स्क्रैच नहीं होती उनको सॉफ्ट मटेरियल कहा जाता है। नहीं, जो मटेरियल जो है कंप्रेस और स्क्रैच हो जाती हैं उनको सॉफ्ट कहा जाता है। और दूसरी तरफ है जो मटेरियल कंप्रेस और जो है दबती नहीं उनको हार्ड मटेरियल कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कॉटन और स्पंज जो है ये दब जाते हैं, कंप्रेस हो जाते हैं, इनको हम लोग सॉफ्ट मटेरियल कहते हैं। आयरन जो कि हार्ड मटेरियल है। आपको आशा करता हूँ ये हार्डनेस का पता लग गया होगा कि कौन सा हार्ड है, कौन सा हार्ड नहीं है। आगे हम लोग ये पार्ट वन है, अगली वीडियो में आपको अगली प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।